Subscribe and press the bell icon all notification. Thank you.
Hello दोस्तों, मैं नबी करीम, स्वागत है आपका it's technical में और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और बिना टाइम वेस्ट करे आगे बढ़ेंगे इस वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, हर smartphone Android smartphone user है ना, ये दस मिस्टेक करता ही है अपने स्मार्टफोन में। ये मिस्टेक नहीं करना चाहिए उसको, फिर भी वो करता है। वो क्या मिस्टेक्स हैं वो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं रिसेंट टास्क। ये क्या है इसमें रिसेंट टास्क मतलब आप कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर लिया, एप्लीकेशन यूज़ करने के बाद जो हम रिसेंट टास्क को रिमूव करते हैं ना, ये रिमूव नहीं करना है। सो ये बहुत लोग सोचते हैं इससे प्रॉब्लम सॉल्व होता है, मतलब कुछ हमारा डेटा क्लीन हो जाता है, मेमोरी क्लीन हो जाती है, ऐसा सोचते हैं बहुत लोग। लेकिन ये गलत है दोस्तों, बिल्कुल भी गलत है। इससे ना हमारी बैटरी भी ज़्यादा कंज्यूम होती है। वो क्यों मैं आपको बत, आगे बताऊंगा। उससे पहले ये क्या होता है इसको मैं आपको बता देता हूँ। ये टास्क रिमूव करने के बाद है ना, प्रोसेसर पर लोड पड़ता है। मतलब क्या होता है, आप मान लो कि कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर लिया तो वापस से आप एप्लीकेशन ओपन करते वक्त है ना, वापस से एक नंबर जीरो से ओपन होता है वो एप्लीकेशन। वो जीरो से ओपन होते वक्त थोड़ा टाइम भी लग सकता है। टाइम लगने के बाद वहाँ पर बैटरी कंज्यूम होती है और वापस से लोड पड़ता है प्रोसेसर पर। ये ना बहुत लोग करते हैं, इसको नहीं करना चाहिए। रिसेंट टास्क को बहुत रिमूव नहीं करना चाहिए, बात करना चाहिए, ऐसा नहीं कि नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं करना है, ऐसा नहीं है। एक दिन या एक दिन में एक या दो बार इतना करना है। बार बार इसको घंटे में एक बार, पंद्रह बीस मिनट में एक बार बहुत लोग करते हैं, मैं भी देखा हूँ, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। प्रोसेसर पर भी लोड पड़ता है और बैटरी भी कंज्यूम होती है। दोस्तों उसके बाद आता है दूसरा दूसरा मिस्टेक। ये बहुत बड़ा मिस्टेक है। आ, बहुत लोग ना website ओपन करते हैं कि पेमेंट के लिए भी website ओपन करते हैं, कुछ पेमेंट डालते हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन पर डालते हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन देना पड़ता है, कुछ अलग काम के लिए बहुत लोग ना website ओपन करते हैं। ऐसे website पर जाते हैं। आपको website में जाने के बाद ना दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। वो क्या है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। आपको website के सबसे पहले आपको एच टी टी पी आपको दिखता होगा, H T T P S होना चाहिए। उसके साथ अगर H T T P S होगा तो वो ऑफिशियल website है। Only H T T P रहेगा ना तो ये फेक website है। ऐसी website है ना हैकर्स के होते हैं, कुछ फेक website होते हैं। अगर हम इसमें कुछ हमारा इन्फॉर्मेशन डाल दिया, इस ऐसी website में हम पेमेंट लेना देना कर लिया तो हमको कुछ प्रॉब्लम भी होते हैं। अक्सर ऐसे website है ना वो हैकर्स के होते हैं। इस website से भी आपको बचना है तो ऐसे website से आप ज़रूर देखना है। website ओपन करने के बाद, पेमेंट डालने के बाद, इन्फॉर्मेशन डालने के बाद, उससे पहले आप एच टी टी पी है या H T T P S है वो ज़रूर देख लेना। H T T P S रहेगा तो वो रियल है, एच टी टी पी रहेगा तो वो फेक है। ऐसे website हैकर्स के होते हैं। और तो उसके बाद आता है तीसरा मिस्टेक। बहुत लोग को है ना व्हाट्सअप में मैसेजेस आते हैं, ये क्लिक करो, एक रेफरल करो पाँच हज़ार, ये क्लिक करो तो तीन तीन सौ रुपीज़ कमाओ, पाँच सौ रुपीज़ कमाओ। ऐसे बहुत सारे फेक है ना, फेक एप्लीकेशन के लिंक आपको व्हाट्सएप में बहुत सारे मैसेजेस आते हैं। सबसे पहले आपको ऐसे मैसेज से बच कर रहना है सो, क्योंकि है ना ये भी एप्लीकेशन, ऐसे भी एप्लीकेशन, ये भी लिंक्स है ना अक्सर ये भी हैकर्स के ही होते हैं। क्लिक कर लो, पाँच सौ रुपये कमाओ, अपना कुछ नंबर डालो, ओ टी पी डालो, पाँच सौ रुपये आएंगे। एक रेफरल करो तो हज़ार रुपये आएंगे। क्लिक करे, एक शेयर किया दो सौ, एक शेयर किया पाँच सौ। ऐसे आपको बहुत सारे व्हाट्सएप के ग्रुप्स में से मैसेजेस, कोई पर्सनल भी मैसेज करता है, ऐसे आपको बहुत सारे मैसेज आते होंगे। ऐसे मैसेजेस से आपको सबसे पहले बच कर रहना है। इसमें भी हम कुछ इन्फॉर्मेशन डाल दिया तो हमारे बैंक अकाउंट हैक होने का भी यहाँ पर चांसेस हो जाता है। इस फेक एप्लीकेशन में नंबर डालकर हम ओ टी पी डाल दिया तो यहाँ पर भी बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। ऐसे लिंक्स और ऐसे एप्लीकेशन से आपको बचकर रहना है। व्हाट्सएप में बहुत आते हैं अक्सर। तो उसके बाद आता है चौथा मिस्टेक आता है एप्लीकेशन। बहुत लोग है ना फ्री एप्लीकेशन है बोल के अदर website अदर ब्राउजर से डाउनलोड कर लेते हैं। अगर हम प्ले स्टोर वही एप्लीकेशन हम अगर प्ले स्टोर से डाउनलोड किया तो वहाँ पर कुछ चार्जेस अप्लाई करना पड़ता है। कुछ अगर ऑफिशियल कुछ अच्छा एप्लीकेशन है तो उस वहाँ पर पे करके एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ता है। बहुत लोग ना फ्री में मिल रहा है बोल के इधर other third party website browser में से डाउनलोड कर लेते हैं उस एप्लीकेशन को। वो एप्लीकेशन है ना थर्ड पार्टी ब्राउजर के साथ, थर्ड थर्ड पार्टी website के साथ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी हो जाता है। वो ऑफिशियल एप्लीकेशन भी थर्ड पार्टी हो जाता है। फ्री मिल रहा है बोल के बहुत लोग डाउनलोड करते हैं, लेकिन ये भी नहीं करना है सो, क्योंकि है ना ये भी फेक होते हैं, थर्ड पार्टी बन जाते हैं। थर्ड पार्टी website से डाउनलोड कर लेंगे तो, क्योंकि ये भी हैकर्स के होते हैं, पे करके वो डाउनलोड करके पब्लिक को फ्री में बताती है। वो एप्लीकेशन में एड्स आते हैं, वो एड्स के जरिए तो वो website वाले पैसे कमाते हैं, नहीं तो हमारा उसमें भी डेटा हैक होने के चांसेस बन जाते हैं। उसलिए भी ऐसा आपको प्ले स्टोर में बहुत सारे एप्लीकेशन भरे पड़े हैं, प्ले स्टोर से ही आपको एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। अदर आपको ब्राउज़र, अदर आपको website में से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, ये हैकर्स के होते हैं। दोस्तों उसके बाद आता है पांचवा मिस्टेक, गंदे गंदे कंटेंट्स। और बहुत लोग ना बच्चे भी देखते हैं, बड़े बड़े भी देखते हैं, बड़े लोग बच्चे लोग बहुत लोग देखते हैं गंदे कंटेंट्स। ये मैं क्या बोल रहा हूँ आप जानते ही होंगे, इंग्लिश कंटेंट्स समझ गए होंगे आप। बहुत लोग ना देखते हैं, देख कर थोड़ा मज़ा लेते हैं, तो, तो अच्छी बात तो नहीं है। ऊपर से ना हमारे mobile का भी नुकसान हो जाता है। वो क्या होता है मैं बता देता हूँ। ऐसे कंटेंट्स है ना अक्सर फेक website पर ही अपलोड हो जाते हैं। हमेशा हमारा फ़ोन का I P address है ना वो ऑन ही रहता है, उसकी मदद से हमारा वो बहुत कुछ ले सकते हैं वहाँ पर। इससे भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इस चीज़ से भी आपको बच कर रहना है। गंदे कंटेंट्स है ना आपको बिल्कुल भी देखना ही नहीं। क्या करोगे भाई देखकर, बिल्कुल भी गलत है। दोस्तों इसके बाद आता है छठवां मिस्टेक, सिक्स मिस्टेक ये है दोस्तों, एंटीवायरस। ये क्या है, बहुत लोग ना नया फ़ोन ले लिया, एंटीवायरस को डाउनलोड करते हैं। सबसे पहले बहुत लोग ना एंटीवायरस को डाउनलोड करते हैं अपने फ़ोन को क्लीन करने के लिए। ऐसे एंटीवायरस एप्लीकेशन ये फेक होते हैं, हंड्रेड परसेंट फेक होते हैं। ये कोई भी एंटीवायरस अपने फ़ोन को स्मूथ रखता नहीं है, अपने फ़ोन को क्लीन रखता नहीं है, ये सब कुछ है ना फेक होते हैं। ऐसे एंटीवायरस एप्लीकेशन है ना बहुत मतलब बहुत ज़्यादा हैकर्स के ही होते हैं। ये हमारे फ़ोन का नुकसान भी देता है। चार्जिंग में ना बैटरी इतनी खाता है वो, क्या एक महीने से दो महीने से भूखा होगा शायद, इतनी बैटरी खा लेता है वो एंटीवायरस एप्लीकेशन। कोई भी एप्लीकेशन हो दोस्तों बैटरी बहुत खाते हैं। ऊपर से ना ऐसी एप्लीकेशन हैकर्स के होते हैं, ऊपर से हमारा डेटा हैक होने के चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये एप्लीकेशन है ना दोस्तों, आपको एंटीवायरस के एप्लीकेशन बिल्कुल भी डाउनलोड नहीं करना है। आपको फिर भी आपको अपने फ़ोन को क्लीन करना है तो जाइए, अब हर स्मार्टफोन में अभी एंटीवायरस आ रहा है तो मैनुअली आप जाकर अपने स्मार्टफोन में कर सकते हैं। ओरिजिनल सैमसंग में तो स्मार्ट मैनेजर है, सिक्योरिटी बोल के रेडमी के mobile में होते हैं और बहुत सारे स्मार्टफोन में ये कंपनी से ही आते हैं, वही आपको यूज़ करना है। एंटीवायरस बोल के अलग से आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसको क्लीन करने की ज़रूरत नहीं। अगर हम क्लीन करते रहेंगे ना बैटरी भी खाएगा और ऊपर से ना हमारा डेटा भी हैक होने के चांसेस बन जाते हैं और हमारा फ़ोन भी क्लीन नहीं करता, ये नाम का होता है। दोस्तों उसके बाद आता है सातवां मिस्टेक ये है दोस्तों, अब मान लो कि पब्लिक वाईफाई free wifi मिलेगा तो बहुत लोग ना कनेक्ट करके बैठ जाते हैं। जो भी आपको मैं मिस्टेक बता रहा हूँ ना, ये सब हैकिंग के मामले में है, हैकिंग बहुत होते हैं, उसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। हैकिंग तो अक्सर अभी बहुत हो रहा है, बहुत ही मामूली हो गया है ये हैकिंग, उसलिए ना ये बहुत लोग गलती भी करते हैं, उसलिए मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों बहुत हैकर्स हैं ना पब्लिक प्लेस वाईफाई बताते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं, free wifi मिला भाई बोल के कनेक्ट करते हैं। ओपन ओपन पासवर्ड होता है दोस्तों, उस वाईफाई का कोई पासवर्ड ही होता नहीं। ऐसी वाईफाई ना अक्सर ये हैकर्स के ही होते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं, free wifi मिला चलो भाई वो कनेक्ट करो, बैठो, डाउनलोड कर लो, फिल्म डाउनलोड करो, वो डाउनलोड करो, कुछ भी मिला तो यूज़ कर लो, चैटिंग करो, वो करो, internet की दुनिया में बैठ जाते हैं फ्री की वाईफाई में। अक्सर ये भी वाईफाई है ना, ये हैकर्स के ही होते हैं। ये आप सोचते होंगे दोस्तों ये वाईफाई कनेक्ट करेगा तो हमारा हैक कैसा हो जाएगा बोल के ऐसा सोचते होंगे, हैक हो जाएगा भाई, हैक हो जाएगा। आईपी एड्रेस हमारा फ़ोन का हमेशा ऑन ही रहता है, उसकी मदद से ना वो हैक कर लेते हैं अपने स्मार्टफोन को। पब्लिक प्लेस की वाईफाई में free wifi, ओपन पासवर्ड की वाईफाई आपको बिल्कुल भी अपने स्मार्टफोन में कनेक्ट नहीं करना है, वो यूज़ नहीं करना है। अगर यूज़ करेंगे तो हमारा सब कुछ है ना हैक होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। डेटा हैक होता है और कुछ हमारा बैंक डिटेल्स वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह, कोई चैनल है तो चैनल वगैरह, सब कुछ है ना हमारा फ़ोन हैक होने के बहुत बड़े यहाँ पर चांसेस बढ़ जाते हैं अगर free wifi में हम जाकर बैठेंगे तो। दोस्तों उसके बाद आता है आठवां मिस्टेक, ये है दोस्तों live location को लेके, मतलब ये गर्ल्स के लिए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा <clears throat> ये फीमेल्स के लिए ये मिस्टेक। बहुत लोग क्या करते हैं दोस्तों, फ्रेंड के साथ घूमने जाते हैं, घूमने के जाकर घूमने जाकर क्या करते हैं, सेल्फी लेते हैं, मैं यहाँ हूँ बोल के सेल्फी लेते हैं, लेकर live location के साथ पोस्ट कर देते हैं, कहीं instagram पर कहीं facebook पर भी live location के साथ में अपलोड करते हैं। live location के साथ में आपको अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। सारे फीमेल्स को ये मेरी गुजारिश है, ये live location के साथ आपको कोई भी पोस्ट अपलोड नहीं करना है, क्योंकि अक्सर प्रॉब्लम ही होता ही है। बहुत लोग है ना आप पर नज़र रखे होते हैं, जो भी बंदा आप पर नज़र रखता है ना वो आपके सारे social media अकाउंट्स को फॉलो करके रखता है। आप पोस्ट डाल दिया live location के साथ में तो वो क्या करता है, तो लोकेशन देख लेता है, तो चलो अभी चांस मिल गया यहाँ पर फ्रेंड के साथ है अकेले, ऐसा बोलकर फॉलो कर लेता है आपको। फॉलो करके कुछ गलत काम भी यहाँ पर हो सकते हैं, अक्सर ये बहुत हो रहा है हमारी इंडिया में। वैसे फीमेल से ये गुजारिश है, live location के साथ कोई भी पोस्ट अपलोड नहीं करना है। हाँ, ये अलग बात है कि आपके साथ सिक्योरिटी है तो वो अलग बात है, फिर भी आप फ्रेंड के साथ हो, अकेले हो तो live location कहीं भी आप घूमने जाकर live location के साथ पोस्ट कभी भी अपलोड नहीं करना है। ये भी एक मिस्टेक है, ये भी अक्सर बहुत होती है, इससे प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा, बहुत बड़े बड़े प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। और दोस्तों उसके बाद आता है नौवां मिस्टेक, नाइन्थ मिस्टेक ये है दोस्तों, social media अकाउंट्स है ना अक्सर हैक हो जाते हैं, बहुत लोग के हैक हो जाते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं तो टू फैक्टर वेरिफिकेशन नहीं कर लेते अपने अकाउंट को, अपने सब अकाउंट को है ना टू फैक्टर वेरिफिकेशन कर लेना है। वेरिफिकेशन करने के बाद है ना हमारा हैक हो भी गया अकाउंट, किसी को पासवर्ड पता भी चल गया तो कुछ भी घंटा नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि टू फैक्टर वेरिफिकेशन है ना हमारा अकाउंट, तो हमको एक कोड आएगा, कोड लेगा तो ही वो अकाउंट को ओपन कर पाएगा। बहुत लोग है ना ये मिस्टेक कर लेते हैं अपने अकाउंट्स में, कहते हैं कि इंपॉर्टेंट अकाउंट है, बहुत इंपॉर्टेंट अकाउंट है, फिर भी टू फैक्टर वेरिफिकेशन यहाँ पर नहीं कर लेते। ये भी एक मिस्टेक है, आप नहीं कर लेते तो ज़रूर कर लेना। तो उसके बाद लास्ट और दसवां मिस्टेक ये है, सेम पासवर्ड। सेम पासवर्ड है ना दोस्तों, सारे social media के अकाउंट्स पर बहुत लोग है ना सेम पासवर्ड ही लगाते हैं। सेम पासवर्ड लगाने के बाद कोई भी एक अकाउंट हैक हो गया, एक अकाउंट हैक होने के बाद हमारे सारे अकाउंट्स का यहाँ पर लोल होने के चांसेस हो जाते हैं। अब मान लो कि Facebook का अकाउंट आपका हैक हो गया तो वही पासवर्ड आप जीमेल का भी रखा हो तो जीमेल भी गई और facebook भी गई, facebook facebook का भी वही रखा तो अब facebook भी गई। अगर यूट्यूब चैनल है तो यूट्यूब भी, यूट्यूब चैनल पर भी वही रखा तो यूट्यूब चैनल भी गया, सब कुछ गया। और आपको नई internet की दुनिया में आना है तो आपको जीरो से वापस से स्टार्ट करना पड़ेगा। ऐसे प्रॉब्लम्स भी बहुत होते हैं। बहुत लोग है ना सेम पासवर्ड रखते हैं, मैं कहाँ याद रखूँ भाई बोल के ऐसा सोचते हैं। भाई आपको याद नहीं था तो कहीं नोट करके रखो, एक चिट्ठी में लिखकर पर्ची में रख लो, पर्स में रख लो, ऐसा कुछ भी याद रखो, नहीं तो ऐसा तो कर लो, लेकिन सेम पासवर्ड कभी भी आप अपने सारे social media के अकाउंट्स में नहीं करना। अक्सर ये भी बहुत मिस्टेक होते हैं और एक अकाउंट हैक होने के बाद सारे अकाउंट भी लोल हो जाते हैं। तो ये दोस्तों दस मिस्टेक्स ये internet की दुनिया में ना ये बहुत मिस्टेक होते हैं, ये अक्सर बहुत लोग करते हैं। मैं जो आपको दस tips दिया ना, उन दस में से आपको कौन सा टिप अच्छा लगा वो ज़रा नीचे कमेंट्स में बता देना, और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रा शेयर कर दो, क्योंकि मैंने आपकी मदद की, आप मेरी मदद करो आप शेयर करके। दोस्तों आज के वीडियो पर खत्म होता है, उम्मीद है आपको पसंद ही आया होगा। मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।